Jai Hind, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। मार्च 2024 की पेंशन अप्रैल 2024 में आएगी। कारण, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का आदेश है कि मार्च की पेंशन को 31 मार्च 2024 के बाद ही पेंशनर्स के खातों में क्रेडिट की जाए। तो अब मार्च की पेंशन कितनी आएगी? आप सभी को पता है कि जनवरी 2024 से 50 परसेंट Dearness Relief हो चुका है। जनवरी और फरवरी का आपको एरियर मिलेगा और मार्च की पेंशन बढ़ी हुई पेंशन यानी 50 परसेंट Dearness Relief के साथ आपके खातों में क्रेडिट की जाएगी। तो आइए समझ लेते हैं टेबल के साथ कि आपकी मार्च की पेंशन कितनी आएगी और जनवरी और फरवरी का आपका एरियर कितना बनेगा, ताकि पेंशन आने के बाद आप अपनी कैलकुलेशन और इस टेबल के अनुसार चेक कर सकें कि आपकी पेंशन सही आई है। एक जनवरी 2024 पेंशन कैलकुलेशन, सिपाही से सूबेदार major, honorary lieutenant and captain, 50 percent Dearness Relief का एरियर और मार्च 2024 की बढ़ी हुई पेंशन। इस टेबल में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी कॉलम्स है, रैंक है, क्वालिफाइंग सर्विस है, OROP 2 की पेंशन है, उसके बाद 50 परसेंट Dearness Relief हर महीने कितना बनता है और 50 परसेंट Dearness Relief और OROP 2 की पेंशन को जोड़ दिया जाए तो टोटल पेंशन आपकी कितनी बनेगी जो मार्च की पेंशन आपके खातों में आएगी, और फाइनली जनवरी और फरवरी 2024 का दो महीने का एरियर कितना बनेगा। यहाँ पे OROP 2 की टेबल में से रैंक वाइज मैंने दो दो पेंशन ली है और उस पेंशन के अनुसार आपकी अपनी कैलकुलेशन देखें। सबसे पहले रैंक है सिपाही। सिपाही की 17 साल में पेंशन है अठारह हज़ार आठ सौ सात रुपया। उसके ऊपर 50 परसेंट Dearness Relief निकालें तो ये निकल के आता है नौ हज़ार चार सौ चार रुपया। अब इन दोनों को जोड़ दें तो हर महीने पेंशन बनती है अट्ठाईस हज़ार दो सौ ग्यारह रुपये और अठारह हज़ार आठ सौ सात के ऊपर चार परसेंट एरियर यानी चार परसेंट Dearness Relief बढ़ा है तो जनवरी का चार परसेंट और फरवरी का चार परसेंट ये बनता है एक हज़ार पाँच सौ पाँच रुपया। इसी प्रकार सिपाही का 19 साल में भी बराबर है। नाइक का 17 साल में देखें तो बीस हज़ार एक सौ सात OROP की पेंशन, उसके ऊपर दस हज़ार चौपन रुपये पचास परसेंट डी आर, कुल पेंशन बनेगी तीस हज़ार एक सौ इकसठ और एरियर मिलेगा एक हज़ार छः सौ नौ रुपये। नाइक की 22 साल में देखें OROP 2 की पेंशन इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस, पचास परसेंट डी आर दस हज़ार छः सौ बाईस, कुल पेंशन बनेगी इकतीस हज़ार आठ सौ छियासठ और जनवरी फरवरी का एरियर मिलेगा एक हज़ार सात सौ। हवलदार की 19 साल में इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी, इसके ऊपर दस हज़ार आठ सौ इक्यानवे डी आर और कुल पेंशन बत्तीस हज़ार छः सौ तिहत्तर और एरियर मिलेगा एक हज़ार सात सौ तैंतालीस का। हवलदार चौबीस साल, बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन पेंशन, उसके ऊपर पचास परसेंट डी आर ग्यारह हज़ार एक सौ उनतीस और डी आर और पेंशन मिला के कुल पेंशन बनेगी मार्च की तैंतीस हज़ार तीन सौ छियासी और एरियर मिलेगा एक हज़ार सात सौ इक्यासी रुपये। इसी प्रकार ऑनरेरी नायब सूबेदार की चौबीस साल में तेईस हज़ार सात सौ पचास O R O P pension, ग्यारह हज़ार आठ सौ पचहत्तर डी आर, कुल पेंशन पैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस और एक हज़ार नौ सौ का एरियर। ऑनरेरी नायब सूबेदार की छब्बीस साल में तेईस हज़ार सात सौ पचास, जो सेम पेंशन है दोनों की। और चलते हैं नायब सूबेदार छब्बीस साल में चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस ओ आर ओ पी की पेंशन, उसका पचास परसेंट डी आर बारह हज़ार चार सौ तेरह, कुल मिला के सैंतीस हज़ार दो सौ अड़तीस और एक हज़ार नौ सौ छियासी रुपये आपको जनवरी फरवरी का एरियर मिलेगा। नायब सूबेदार की अट्ठाईस साल में छब्बीस हज़ार पचहत्तर O R O P pension, उसके ऊपर पचास परसेंट डी आर तेरह हज़ार अड़तीस, कुल मिला के उनचालीस हज़ार एक सौ तेरह रुपये मार्च की पेंशन आएगी और जनवरी फरवरी का एरियर मिलेगा दो हज़ार छियासी रुपये। सूबेदार की अट्ठाईस साल में उनतीस हज़ार सात सौ, उसके ऊपर पचास परसेंट डी आर, कुल मिला के चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास और एरियर दो हज़ार तीन सौ छिहत्तर। सूबेदार की तीस साल में इकतीस हज़ार पेंशन, पंद्रह पाँच सौ डी आर, छियालीस पाँच सौ कुल पेंशन आएगी और दो हज़ार चार सौ अस्सी रुपये डी आर, डी आर का जो एरियर। सूबेदार मेजर की तीस साल में इकतीस हज़ार छः सौ पच्चीस पेंशन, पंद्रह हज़ार आठ सौ तेरह डी आर, सैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तीस कुल पेंशन और जनवरी फरवरी का डी आर का एरियर दो हज़ार पाँच सौ तीस। ऑनरेरी लेफ्टिनेंट की बात करें तो बत्तीस साल में इकतालीस दो सौ पेंशन, बीस छः सौ डी आर, इकसठ आठ सौ कुल पेंशन बनेगी और तीन हज़ार दो सौ छियानवे रुपये चार परसेंट डी आर एरियर जनवरी और फरवरी का। फाइनली ऑनरेरी कैप्टन की बत्तीस साल में तियालीस हज़ार छः सौ पचहत्तर, इक्कीस हज़ार आठ सौ अड़तीस डी आर, पैंसठ हज़ार पाँच सौ तेरह कुल पेंशन मार्च की और जनवरी फरवरी का डी आर का एरियर तीन हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये। तो इस प्रकार आपने देखा सिपाही से लेके ऑनरेरी कैप्टन तक मार्च की पेंशन बढ़कर कितनी आएगी और डीआर का एरियर कितना मिलेगा। बीस हज़ार एक सौ सात को आप चार से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जितना अमाउंट निकल के आता है वो एक महीने का डीआर का एरियर है। उसको आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जनवरी और फरवरी का एरियर निकल के आ जाएगा।
अब इसमें दो बातें हैं कि एक तो जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस है, हालांकि कम ही लोगों को मिलता है, वो इसमें शामिल नहीं है, तो आप एक हज़ार रुपये जो पेंशन है मार्च चौबीस की उसमें जोड़ सकते हैं। साथ ही साथ टोटल अमाउंट में से यदि आपका कम्यूटेशन है या इसके अलावा कोई रिकवरी चल रही है तो उसको इस अमाउंट में से लेस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, वो आपकी फाइनल पेंशन होगी। तो इस प्रकार साथियों ये आपको मैंने कैलकुलेशन भी बताई और मार्च 2024 की पेंशन कितनी आएगी वो भी आपको मैं बताई। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आगे भी आपको आपके वेलफेयर और आपकी पेंशन से जुड़ी हुई जानकारियाँ मिलती रहे। Jai Hind।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.